क्या हुआ दोस्तों? जब बागेश्वर धाम में पहुँचा, एक जादूगर और कर दिया. बाबा को ही चैलेंज दोस्तों, बाबा बागेश्वर अपने परची को लेकर बहुत ही ज्यादा वाइरल रहते हैं. कुछ दिन पहले की बात है, बागेश्वर धाम में एक मुसलि सकता हूँ और उसने वहाँ पर अपनी सामगरी फैलाई और जब कहा के एक लड़का आगे आजाओ या फिर कोई लड़की, तो उन में से एक अभिलाश नाम का लड़का आगे आया और फिर उसे जादूगर ने उसे लड़के को देखते ही देखते कबूतर बना दिया. यह कला का प्रदर्शन करूं। यह सोचकर वह बागेश्वर धाम पहुंच गया, जो कि वह एक मुस्लिम जादूगर था और वह मुस्लिम विद्या, जो कि भूत प्रेत इत्यादी पड़े हुए था और आप सभी जानते हो कि भूत विशाज निकट नहीं आवे महावीर, जब लोगों ने कहा, दिखाओ, तुम क्या दिख रहे हो। तब उसने कहा, जब तक गुरु जी नहीं आएंगे, तब तक मैं अपना खेल प्रदर्शन नहीं करूंगा, और मैं गुरु जी को चुनौती देता हूँ कि मेरी तरह करके दिखाएं तो मैं मान जाऊंगा कि यहाँ क के साथ में खेल प्रारंभ करूंगा, तब एक सेवादार आगे आया और कहा, बैठ जाओ, तब वह मुस्लिम जादूगर कहता है, मैं इस लड़के को कबूतर बना दूँगा, गुरु जी ने कहा, ठीक है, तुम दिखाओ, पर उसने अपनी पूरी जान लगा दी और पूर धर से अलग हो गया, फिर गुरु जी ने उसका सर फिर से ठीक किया, वह जादूगर गुरु जी के चरणों में गिर गया, और कहा, मेरी विद्या, यहां पर काम क्यों नहीं कि मुझे यह बताओ, गुरु देव, तब बाबा, बागेश्वर, बोले तुम को शायद पता नह नहीं, यहां पर सभी देवों के देव और सर्व शक्तिमान, कल्युक के राजा हनुमान जी विराजमान है, और उनके सामने कोई भी बुरी शक्ती नहीं ठहर सकती, यह बात तुम कैसे भूल गए, इसलिए तुम्हारी विद्या किसी काम की नहीं रही, बागेश्वर में, फिर उसने भी सनातन धर्म कबूल कर लिया, यह है बागेश्वर धाम का चमतकार, वीडियो पसंद आई हो, तो एक लाइक जरूर करें, यह जानकारी हमें सोशल मीडिया से प्राप्त हुई है, कैलाश के ब्लॉक चैनल इसकी पुष्टी नहीं करता, धन्यवाद.